Five four three two one. Speaker साहब, प्रेस आयोग की रपट शासन ने संसद के पटल पर पेश कर दी है, लेकिन 278 सिफारिशों में से एक भी सिफारिश के बारे में शासन अपनी राय नहीं बना पाया है। इसका कारण यह है कि रोजमर्रा के संकटों में फंसी हुई भारत सरकार दिन प्रतिदिन के आधार पर काम करती है और पाँच या दस साल के अंदर देश का अथवा प्रेस का नक्शा क्या होगा, इस बारे में सोचने की उसे फुर्सत नहीं है। लेकिन यह मजबूरी भी कभी-कभी वरदान सिद्ध हो सकती है। वस्तुतः यह स्वागत योग्य ही है कि प्रेस की पुनर्रचना के बारे में सरकार ने कोई निर्णय नहीं किया है। प्रेस कमीशन जैसे महत्वपूर्ण आयोग बरसों में एक बार बनते हैं। अतः यह उचित नहीं है कि उसकी रपट गुपचुप सरकार के पास पहुँच जाए और फिर गुपचुप परामर्श के बाद सरकार अपना फैसला देश को सुना दे। होना यह चाहिए कि सरकार पहले समूची रपट को प्रकाशित करे और फिर हर छोटी बड़ी सिफारिश को लेकर गहन सार्वजनिक बहस हो, हर प्रस्ताव के गुण दोष के बारे में बौद्धिक समुद्र मंथन हो। वाद विवाद के ऐसे दौर के बाद ही सही निष्कर्षों पर शासन पहुँच सकता है। इसमें सिर्फ एक कानूनी पेंच था। संसद के पिछले अधिवेशन में जब आग्रह किया गया कि वह प्रेस आयोग की रपट को तुरंत पटल पर रख दे तो शासन ने जवाब दिया कि जब तक अपनी प्रस्तावित कार्रवाई वह रपट के साथ नत्थी नहीं करता, तब तक उसे प्रतिवेदन प्रस्तुत करने का अधिकार नहीं है। तब कई अखबारों ने लिखा था कि जाँच आयोग अधिनियम की यह धारा ठीक नहीं है और उसे बदला जाना चाहिए, पर हर कानूनी बाधा के बीच से रास्ते निकाले जा सकते हैं, यह शासन ने सिद्ध कर दिया है। संसद को उसने सूचित किया है कि प्रेस आयोग की रपट का विचार करने के लिए मंत्रिमंडल की एक समिति बना दी गई है जो अंतिम निर्णय लेगी। इस प्रकार कार्रवाई की सूचना दे दी गई है और कोई कार्रवाई हुई भी नहीं है।
प्रेस आयोग की रपट अपने आप में एक विशब्द पुराण है, जिसकी व्याख्या पिछले महीनों में हो चुकी है, क्योंकि गोपनीय होते हुए भी उसके सभी महत्वपूर्ण अंश अखबारों में छप चुके हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण सिफारिश सर्वानुमति से की गई है, वह यह है कि समाचार पत्रों के चौमुखी विकास के लिए एक प्रेस विकास निगम बनाया जाए। सबसे विवादास्पद सिफारिश यह है कि एक लाख से अधिक बिकने वाले दैनिक पत्रों के स्वामित्व का पुनर्गठन किया जाए, ताकि अन्य उद्योगों से जुड़े हुए लोगों के हाथ में प्रेस का स्वामित्व न रहे। बीसियों अन्य विषयों पर भी प्रेस आयोग ने अपनी राय दी है, जिन्हें मंजूर करने पर भारत की सूचना से विश्व का कायाकल्प हो सकता है। अब जनमत का कर्तव्य है कि वह सारे मुद्दों पर सरगर्मी से अपनी राय दे। मान्यवर, मैं निवेदन करता हूँ, हम ऐसी दलील न पेश करें कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को इतना वेतन दिया जाए और मंत्रियों को अधिक वेतन नहीं दिया जाना चाहिए, जबकि मंत्री महोदय अपने वेतन से गुजारा कर सकते हैं, जबकि सांसद अपने वेतन से गुजारा कर सकते हैं। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश पाँच हजार रुपए के वेतन से अपना गुजारा क्यों नहीं कर सकते हैं? विशेष रूप से जब इस देश के अधिकांश लोग गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं। अब न्यायालयों के कार्यों के बारे में यह कहने के लिए मुझे माफ किया जाए कि मिनर्वा मिल के बारे में न्यायपालिका ने अधिक स्वतंत्रता दिखाई है, मुझे यह नहीं कहना चाहिए था, परंतु आप जानते हैं कि अन्य फैसलों के मामले में क्या हुआ, मुझे आपको उसे बताने की आवश्यकता नहीं है। यह मूलभूत ढांचे के अधीन किया गया था। क्या आपने संविधान का अध्ययन किया है? मुझे कहीं भी संविधान का मूलभूत ढांचा नहीं मिला है। यह किसने बनाया है? यह न्यायपालिका है। मैं कहूँगा कि न्यायपालिका में स्वार्थ निहित तत्व हैं। देश में स्वार्थ निहित तत्व है। देश में मानना व्याप्त है कि जब निहित स्वार्थ कार्यपालिका के प्रभाव में आ जाते हैं तो बाकी न्यायपालिका स्थगन आदेश जारी करती है या विधान को समाप्त करने का प्रयास करती है, जिससे गोष्ठी को न्याय दिलाने की शक्ति दी जा सकती है।
हमें बहुत सावधान रहना चाहिए। इस संसद में हम 545 सदस्य हैं और हम कुछ विधान बना रहे हैं, सामाजिक विधान और नियम। क्यों? यह देश के उन लोगों के लिए है जिनका हम प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। मैं कह सकता हूं कि 20 लाख लोगों का प्रतिनिधित्व करता हूं। साढ़े सात लाख मतदाता हैं, परंतु निर्वाचन क्षेत्र में 20 लाख लोग होंगे। हमारी कुछ जिम्मेवारी है, सामाजिक जिम्मेवारी है और हम यहाँ आए हैं और विधान बना रहे हैं। परंतु उच्चतम न्यायालय में बैठे एक या दो न्यायाधीश इस सामाजिक विधान को रद्द कर देते हैं। क्या आप इस विचार से सहमत हैं कि ऐसा होना चाहिए? नहीं। उन्हें अपने अधिकार प्राप्त हों, परंतु साथ साथ वे हम पर धौंस न जमाएँ, हम उन पर धौंस नहीं जमा रहे हैं। हम भी विधायक हैं और हमारी अपनी जिम्मेवारी है। मैं श्री भगत की इस बात से पूर्णतः सहमत हूँ जो उन्होंने सभा में कही है कि लोगों की यह भावना है कि उन्हें न्याय नहीं मिल रहा है। उच्चतम न्यायालय में कितने लोग आ रहे हैं? देश के कितने गरीब लोग उच्चतम न्यायालय में आ रहे हैं? हमें इसका विश्लेषण करना चाहिए। हम विश्लेषण करें और इन सब बातों का विश्लेषण करने के बाद हम इस निष्कर्ष पर पहुँचेंगे कि न्याय इस देश के लोगों को नहीं मिला है। मैं अभी आपके ध्यान में ला रहा हूँ कि हमें सांसदों के इस आभास में नहीं रहना चाहिए कि न्यायाधीश स्वर्ग से आए हैं, वे भी हम जैसे व्यक्ति हैं।